हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल haresh classes पर। जैसा कि हम लोग synthesis of sentences इस टॉपिक का अध्ययन कर रहे हैं, तो आज हम इस वीडियो में इस टॉपिक के अंतर्गत नाउन अथवा gerund से पहले प्रीपोजिशन का प्रयोग करके दो या दो से अधिक साधारण वाक्यों से एक नया साधारण वाक्य बनाना सीखेंगे। तो साथियों, बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में यहाँ से आप लोगों से लगातार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस को इस वीडियो में इंक्लूड किया है, जिसके माध्यम से मैं आपको कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर करने का प्रयास करूंगा। लेकिन उससे पहले हमें ये जानना होगा कि यह प्रीपोजिशन, नाउन और gerund होते क्या हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं प्रीपोजिशन को। अगर हम बात करें प्रीपोजिशन शब्द के हिंदी मीन्स की, तो लगभग आप सभी लोग जानते होंगे इसका हिंदी मीन्स होता है संबंध सूचक। अगर आप इस वर्ड को प्रैक्टिकल लाइफ में समझना चाहें तो कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं कि जब कोई भी अरेंज मैरिज होती है तो लड़की के परिवार को लड़के के परिवार से मिलाने का जो कार्य करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे बिचौलिया, या फिर बात करें तो घर जोड़े। तो ठीक इसी प्रकार से प्रीपोजिशन पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक रिलेशन बनाने का कार्य करता है। अगर आप इसकी डेफिनेशन समझना चाहें तो संक्षिप्त रूप में ये समझ सकते हैं, preposition is a relating word, यानी कि जो प्रीपोजिशन है वह एक रिलेटिंग वर्ड होता है। तो साथियों, अब ये रिलेट कैसे करेगा, तो आप समझ सकते हैं रिलेट करेगा यानी कि अपने से पहले आए हुए वर्ड को किसी बाद वाले वर्ड से। तो जब ये दोनों वर्डों को आपस में रिलेट कराने का कार्य करेगा, इसीलिए हम इसे कहते हैं रिलेटिंग वर्ड। और रिलेटिंग वर्ड है क्या, प्रीपोजिशन। ठीक है, आइए कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से मैं इसे आप लोगों को समझाने का प्रयास करता हूँ। यहाँ आपका पहला एग्जाम्पल है Ravi came in the class, Ravi class में आया। इनटू भी आप लगा सकते हैं, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो साथियों, अगर हम यहाँ ध्यान से देखें तो जो इन वर्ड है अपने आप में एक प्रीपोजिशन है। अब प्रीपोजिशन क्यों है, क्योंकि इसने अपने बाद में क्लास नामक वर्ड को, क्लास नामक वर्ड को रिलेट किया है किससे? केम नामक वर्ड से। तो यही तो मैंने कहा प्रीपोजिशन अपने आप में एक रिलेटिंग वर्ड होता है जो रिलेट करता है एक वर्ड को दूसरे वर्ड से। तो यहाँ प्रीपोजिशन क्या है? तो आप कहेंगे सर इन है। एक और एग्जांपल देख लीजिएगा आप, Ravi met Riya in the class, यानी कि रवि क्लास में रिया से मिला। तो यहाँ आप देखें इन अपने आप में एक प्रीपोजिशन है। अब है क्यों ये? क्योंकि रिया नामक नाउन को उसने क्लास नामक नाउन से रिलेट करने का कार्य किया है। ठीक है, तो इसी प्रकार से आप एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है आपका बीचों बीच में देखने को मिलेगा आपको प्रीपोजिशन, ठीक है, और उससे पहले आने वाला वर्ड वर्ब हो सकता है, नाउन हो सकता है, या फिर नाउन को सब्सटीट्यूट करें आप तो उसकी जगह पर हम प्रोनाउन लिखते हैं तो प्रोनाउन हो सकता है, या फिर प्रीपोजिशन से पहले एडजेक्टिव हो सकता है। लेकिन इसके बाद में आपको हंड्रेड परसेंट नाउन या प्रोनाउन ही देखने को मिलेगा। यहाँ तक की बात क्लियर है कि जो प्रीपोजिशन है उससे पहले वर्ब हो सकता है, नाउन हो सकता है, प्रोनाउन हो सकता है या एडजेक्टिव हो सकता है, लेकिन जिससे वह रिलेट करेगा तो उसके बाद में हमेशा नाउन या केवल प्रोनाउन होगा। तो यहाँ आप देखें तो केम था, यहाँ आप देखें तो नाउन था, और यहाँ आप देखिएगा तो एडजेक्टिव है। ठीक है, आइएगा अब नाउन समझ लेते हैं थोड़ा सा। तो नाउन की अगर हम बात करें तो noun is a naming word, यानी कि जो जिस किसी का भी अपना एक नाम है वह अपने आप में नाउन कहला कहलाएगा। लेकिन अगर हम सेंटेंस में इसके आइडेंटिफिकेशन की बात करें, यानी कि नाउन को अगर हमें सेंटेंस में पहचानना है तो तीन क्वेश्चन वर्ड का रिप्लाई आपको मिलना चाहिए। पहला क्वेश्चन वर्ड है हु, दूसरा है हुम और तीसरा है व्हाट. अगर हम इनके हिंदी मीन्स की बात करें तो कौन का या किसने का रिप्लाई मिलने चाहिए, या किसे या किसको का रिप्लाई मिलना चाहिए, या फिर क्या का हमें रिप्लाई मिलना चाहिए। जैसे कि यहाँ देखिएगा कुछ एग्जाम्पल्स मैंने लिए हैं। देखिएगा, आई लव माई होम, मैं क्या पसंद करता हूँ, तो आप कहेंगे सर क्या का रिप्लाई हमें मिला है होम। तो यहाँ जो होम वर्ड लिखा हुआ है वह एक नाउन है। ठीक है, अगर हम इसे कह दें आई गो होम, तो क्या यहाँ नाउन है? तो आप कहेंगे नहीं सर। क्यों? मैं कहाँ जाता हूँ और ये कहाँ का रिप्लाई है, तो वह अपने आप में एडवर्ब होगा। कहाँ का रिप्लाई मिले यानी कि वेयर का, कब का रिप्लाई मिले यानी कि व्हेन का, या फिर हाउ का रिप्लाई मिले यानी कि कैसे का, तो है अपने आप में एडवर्ब होगा साथियों। अगला सेंटेंस, लव इज ब्लाइंड. तो यहाँ क्वेश्चन कीजिए क्या अंधा है, तो आप कहेंगे लव, यानी कि प्यार अंधा है। तो यहाँ लव अपने आप में क्या है, एक नाउन है। यहाँ थोड़ी देर पहले अगर आप देखें तो लव एक वर्ब की तरह कार्य कर रही थी, यानी कि देखने में कोई शब्द कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम उसे जो सेंटेंस दिया है उसी में क्या करना होगा, आइडेंटिफाई करना होगा। एक और सेंटेंस है, he will go to Agra tomorrow. अब इसमें क्वेश्चन कीजिएगा वह कहाँ जाएगा, तो आप कहेंगे सर आगरा। तो ये तो कहाँ का रिप्लाई है, देखने में नाउन जरूर है, लेकिन यहाँ इस सेंटेंस में किसकी तरह कार्य कर रहा है, एडवर्ब की तरह। अब वह कब जाएगा आगरा, तो आप कहेंगे सर कल। तो यहाँ भी यह किसकी तरह कार्य कर रहा है, एडवर्ब की तरह। लेकिन नीचे वाला सेंटेंस देखिए, टुमारो नेवर कम्स, यानी कि कल कभी नहीं आता है। क्या कभी नहीं आता है, तो आप कहेंगे सर टुमारो। तो यहाँ टुमारो किसकी तरह कार्य कर रहा है, एक नाउन की तरह। तो जो मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ वो आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। आगे बात करें, honesty is the best policy, ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। क्या सबसे अच्छी नीति है, तो आप कहेंगे सर ऑनेस्टी। तो ये भी क्या है, अपने आप में नाउन है। अब आप क्वेश्चन कीजिए ईमानदारी क्या है, तो आप कहेंगे सर पॉलिसी। तो ये क्या का रिप्लाई है, तो ये भी क्या होगा, नाउन। तो ये बात आपको क्लियर हो चुकी है कि नाउन होता क्या है। ठीक है, आगे देखिए gerund. तो ये आप जानते हैं, ये अपने आप में एक नॉन फाइनाइट वर्ब होता है। क्या होता है, नॉन फाइनाइट वर्ब। लेकिन इसे हम पहचानते कैसे हैं, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब हम आईएनजी लगा देते हैं और इस वर्ब का हिंदी अर्थ क्रिया में ना, नी, ने देखने को मिले। क्या देखने को मिले, ना, नी, ने, तो वह क्या कहलाएगा आपका, gerund कहलाएगा। तो नॉन फाइनाइट वर्ब मैं आपको लगातार क्लियर करते आ रहा हूँ, पिछले वीडियो लेक्चर्स को आसानी से देखिएगा, सब चीज़ आपको क्लियर कराई गई है। अब ये वर्बल नाउन क्यों होता है साथियों, वर्बल नाउन इसलिए होता है क्योंकि ये वर्ब से बना है। जब एक क्रिया एक नाउन की तरह कार्य करे तो वह हमारा वर्बल नाउन कहलाता है। जैसे मैं एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर करूंगा, देखिएगा, ही लाइक्स डांसिंग, यानी कि उसे नाचना पसंद है। क्रिया में क्या आया, नाचना, तो ये B one plus I N G आपका लगा है, तो यही क्या कहलाएगा आपका, gerund.
आगे देखिएगा, smoking is injurious to health, यानी कि धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो देखिए स्मोक आपकी वर्ब होती है, इसमें ही क्या लगा हुआ है, I N G. अब क्वेश्चन कीजिएगा, what is injurious to health, स्वास्थ्य के लिए क्या हानिकारक है? तो आप कहेंगे सर स्मोकिंग। तो यहाँ किसकी तरह कार्य कर रहा है, एक वर्बल नाउन की तरह। अब वर्बल नाउन की तरह की अगर हम बात करें, क्यों है ये, क्योंकि ये वर्ब से बना है, इसीलिए इसे हम वर्बल नाउन कहते हैं। अगर आप ये भी समझ सकते हैं, ये अपनी आप में एक लिंकिंग वर्ब है। और खासकर बात करें हम, वर्ब से पहले आपका सब्जेक्ट लिखा जाता है। अब सब्जेक्ट या तो नाउन होता है या नाउन के बदले में हम प्रोनाउन का प्रयोग कर देते हैं। तो ये प्रोनाउन तो नहीं है, इसीलिए यह क्या है, व्हाट का रिप्लाई है, तो हम इसे कहेंगे क्या, नाउन। और साथियों, जिन नाउन के हमें नाम नहीं पता होता है और वे नाउन की तरह कार्य करते हैं तो हम उन्हें नाउन इक्विवेलेंट कह देते हैं। तो आपको ये तीनों चीज़ें क्लियर है। प्रीपोजिशन क्या होता है, तो आप कहेंगे सर ये एक रिलेटिंग वर्ड होता है जो दो शब्दों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। और अगर हम बात करें नाउन की, तो नाउन अपने आप में कोई भी नाम हो सकता है। इसका हमें आइडेंटिफिकेशन करना होगा तीन क्वेश्चन वर्ड से। कौन कौन से हैं वो आपके, कौन हो गया, किसे हो गया या फिर क्या हो गया। और gerund की बात करें तो ये अपने आप में एक नॉन फाइनाइट या इनफाइनाइट वर्ब होती है, जो हम क्रिया में first form plus I N G से पहचान सकते हैं, लेकिन हिंदी में क्रिया का अर्थ ना नी ने होना चाहिए। तो आइए कुछ इम्पोर्टेंट प्रीपोजिशंस आपके समक्ष हैं। तो पहला फॉर है, इसका हिंदी मीन्स होता है के लिए, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं के बदले में। जब आप किसी भी प्राइस की बात करें तो उसका हिंदी अर्थ या तो मैं निकलेगा या फिर के बदले में। तो मैं की यहाँ इन आपको प्रीपोजिशन लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब भी प्राइस की बात करें तो वहाँ आपको फॉर का प्रयोग करना है। जैसे देखिएगा, Mrs Geeta sold her big house, यानी कि मिसेज गीता ने अपने बड़े से घर को बेचा। She got twenty lakhs for it, और उसने इसके बदले में बीस लाख रुपए प्राप्त किए। तो साथियों अगर हम बात करें, इसमें पहले से ही हमें प्रीपोजिशन दिया हुआ है, ये देख सकते हैं फॉर। तो सबसे पहले जो आपको इन दोनों वाक्यों में से निरर्थक जो शब्द देखने को मिले उन्हें आप हटा दें। तो देखिए mrs Geeta हमारे पास है ही, तो इसे हम रखेंगे ही, फाइनाइट वर्ब है और साथ ही साथ बात करें तो नाउन भी हमारे पास है। तो mrs Geeta के लिए सी आ जाए, सबसे पहले आप ये हटा देंगे। सिंपल सेंटेंस में एक ही फाइनाइट वर्ब होता है, तो हमारे पास फाइनाइट वर्ब है तो इस वर्ब को भी आप हटा देंगे। अगर हम बात करें हाउस पहले से ही हमारे पास नाउन के रूप में है तो हमें इट भी हटा देना है।
तो यहाँ प्रीपोजिशन हमारे पास है, तो इसी प्रीपोजिशन को जो twenty lakhs, जो लैक्स नाम वर्ड है यह अपने आप में नाउन है, तो इसी से पहले हमें यहाँ क्या लगा देना है, प्रीपोजिशन फॉर को। तो क्या हो जाएगा आपका answer, Mrs Geeta sold her big house for twenty lakhs, यानी कि mrs Geeta ने बीस लाख रुपए के बदले में अपने बड़े घर को बेच दिया। कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को, आसानी से बनाना होगा आपको। जैसे एक बार फिर मैं समझा देता हूँ, ये पूरा सेंटेंस आपको लिख देना है। इसके बाद सी गॉट आप हटा देंगे, यहाँ फॉर दिया है तो आगे से ले आएंगे नाउन से पहले, ठीक है, फॉर twenty lakhs आगे सबको हटा देंगे। नीचे वाला क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कर कर बनाने का प्रयास करने। I bought a watch, मैंने एक घड़ी खरीदी। I paid five hundred R S for it, तो यानी कि मैंने एक घड़ी खरीदी, मैंने इसके लिए पाँच सौ रुपये अदा किए। तो आप हिंदी में कैसे कंबाइन करेंगे, मैंने पाँच सौ रुपये के बदले में एक घड़ी खरीदी। तो सबसे पहले आप लिखेंगे आई, उसके बाद फाइनाइट वर्ब लिख देंगे वॉट, उसके बाद आप लिखेंगे अ वॉच। अब यहाँ पहले से ही प्रीपोजिशन दिया है तो इसे आप ले लेंगे फॉर, आगे आप लिख देंगे आर एस फाइव हंड्रेड, ये आपका नाउन है, ठीक है। तो मैंने पाँच सौ रुपये के बदले में एक घड़ी खरीदी। अब यहाँ नाउन नहीं होता, वर्ब होता तो उसे आपको gerund फॉर्म में बदल देना था। एक यहाँ के लिए के अर्थ में ले लीजिएगा, राम किल्ड रावण, राम ने रावण को जान से मार दिया। रावण स्टॉल सीता, रावण ने सीता का हरण किया था। तो हिंदी में आप कैसे कंबाइन करेंगे, राम ने रावण को सीता चुराने के लिए जान से मार दिया। तो सबसे पहले आप लिखेंगे राम किल्ड रावण। अब यहाँ के लिए आया है तो आप फॉर का प्रयोग कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ वर्ब है स्टॉल, तो इसका फर्स्ट फॉर्म आपको लिखना होगा स्टील होता है। प्रीपोजिशन के बाद या तो नाउन रखना है या gerund, तो इसे हम gerund फॉर्म में बना देंगे तो क्या हो जाएगा, स्टीलिंग, उसके बाद सीता। ये हो गया आपका आंसर। कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए पहले कॉन्सेप्ट में। और ये आप पहले क्वेश्चन को देख सकते थे, दो हज़ार चौबीस में पूछा भी गया है। अगला प्रीपोजिशन है आपका बिसाइड्स, इसका हिंदी अर्थ होता है के अतिरिक्त भी, या फिर इसके सिनोनिम्स के रूप में आप यूज कर सकते हैं इन एडिशन टू, इसका भी हिंदी अर्थ होता है के अतिरिक्त भी। तो साथियों आप जानते हैं इसमें दो कार्य किए गए होंगे एक ही व्यक्ति के द्वारा। जैसे देखिए पहला सेंटेंस और मोस्ट इम्पोर्टेंट सेंटेंस है, ये लगातार आप लोगों से पूछा गया है।
He gave them his advice, यानी कि उसने उन्हें अपनी सलाह दी। He help them liberally, उसने उदारतापूर्वक उनकी मदद भी की। तो देखो एक ही व्यक्ति है, उसने दो कार्य किए हैं। कितने कार्य किए हैं? दो। वो कार्य कौन-कौन से हैं? पहले तो उसने उन्हें अपनी सलाह दी है और साथ ही साथ उनकी उसने उदारतापूर्वक मदद भी की है। तो हिंदी में जब भी आप कंबाइन करें, जब आपको पहले सेंटेंस में गेव देखने को मिले जनरली और दूसरे में उसी के द्वारा कोई कार्य किया गया हो, तो ऐसी स्थिति में आपको बिसाइड्स प्रीपोजिशन का सबसे पहले प्रयोग करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ लिखेंगे बिसाइड्स, क्या लिखेंगे? बिसाइड्स। उसके बाद सब्जेक्ट आप हटा देंगे। यहाँ गेव को आपको gerund फॉर्म में बदलना है, तो मैंने बताया V one plus I N G आपको लिखना है। तो जब आप I N G लगाएंगे तो ई हट जाएगा। तो बिसाइड्स गिविंग, उसके बाद आप जोड़ देंगे देम his advice, यहाँ आप लगा देंगे कॉमा, एच स्मॉल हो जाएगा, ही हेल्प्ड देम लिबरली, यानी कि उन्हें अपनी सलाह देने के अतिरिक्त उसने उदारतापूर्वक उनकी मदद भी की। तो साथियों बिसाइड्स प्रीपोजिशन का आपको ऐसी स्थिति में पहले प्रयोग करना है, उसके बाद पहले वाक्य की जो फाइनाइट वर्ब है उसे आपको gerund में बदल देना है। उसके बाद जो भी अदर वर्ड दिए हैं उन्हें आप मेंशन कर देंगे, कॉमा लगाएंगे। उसके बाद अगर प्रोनाउन है तो उसके पहले लेटर को आपको स्मॉल लिख देना है और जो भी दिया है उसे आप आगे मेंशन कर देंगे। बशर्ते आपको ध्यान रखना है आल्सो का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि वह बिसाइड्स में ही इंक्लूड हो जाता है। एक और एग्जाम्पल देखिए, Mister Ravi teaches me mathematics, यानी कि मिस्टर रवि मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं। He pays my college fee also, वह मेरी कॉलेज की फ़ीस को भी अदा करते हैं। तो मिस्टर रवि हैं जो दो कार्य कर रहे हैं, एक तो मुझे पढ़ाने का और साथ ही साथ मेरी कॉलेज को जो कॉलेज की फ़ीस है उसे अदा करने का। तो आप हिंदी में कैसे कहेंगे, मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाने के अतिरिक्त मिस्टर रवि मेरी फ़ीस भी अदा करते हैं। तो सबसे पहले आपको किसका प्रयोग करना है, तो आप कहेंगे सर बिसाइड्स। तो बिसाइड्स आपने लिखा, यहाँ मिस्टर रवि हट जाएगा, टीच इसे आप gerund फॉर्म में बदलेंगे तो टीचिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टीचिंग। उसके बाद आप लिखेंगे मी मैथमेटिक्स, ठीक है, मैं यहाँ मैथ्स लिख देता हूँ शॉर्ट में, पूरा आप लिख सक लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ आप लगा देंगे कॉमा। अब ही आपको नहीं लिखना है, क्यों? क्योंकि यह रवि नामक नाउन के रूप में आया है तो इसीलिए आपको प्रोनाउन नहीं लिखना है, आप लिखेंगे यहाँ रवि ही की जगह पर। उसके बाद लिख देंगे pays my college fee, also आप हटा देंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ बिसाइड्स में ही इंक्लूड है। तो बिसाइड्स टीचिंग मी मैथमेटिक्स, मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाने के अतिरिक्त मिस्टर रवि, मिस्टर रहेगा, mister Ravi pays my college fee, mister Ravi मेरे कॉलेज की फीस भी अदा करते हैं। अब एक ऐसा सेंटेंस देख लीजिए, वैसे ये पूछा नहीं जाता है पर आपने टेंथ लेवल में ऐसे क्वेश्चंस पढ़े होंगे। I bought a pen, मैंने एक पेन खरीदा। I bought a pencil also, मैंने एक पेंसिल भी खरीदी। तो आप हिंदी में कैसे कहेंगे? मैंने एक पेन के अतिरिक्त एक पेंसिल भी खरीदी। तो फाइनाइट वर्ब हमारे पास और सब्जेक्ट यही रहेगा। यहाँ I bought को आप हटा देंगे, यहीं लिख देंगे बिसाइड्स। क्या लिख देंगे? बिसाइड्स, ठीक है, और यहाँ आल्सो हट जाएगा। तो I bought a pen besides a pencil, मैंने एक पेंसिल के अतिरिक्त एक पेन भी खरीदा। तो ये नहीं पूछे जाते हैं, ऊपर वाले कॉन्सेप्ट पर ज़्यादा ध्यान देना है। ये भी आपका एक इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर है। और यहाँ बात करें प्रीपोजिशन ऑन की, तो आप सभी जानते होंगे ऑन की बात करें तो इसका हिंदी अर्थ होता है पर। तो देखिए पहला sentence, I saw the moon, मैंने चंद्रमा देखा। आई बिकेम हैप्पी, मैं प्रसन्न हो गया। तो आप हिंदी में कैसे कंबाइन करेंगे? चंद्रमा देखने पर मैं प्रसन्न हो गया। तो आप शुरू में ही लिख देंगे ऑन, उसके बाद आप आई को हटा देंगे, जो आपकी फाइनाइट वर्ब सौ है, इसे आपको प्रीपोजिशन के बाद gerund फॉर्म में बदलना है तो ये हो जाएगी सिंग। उसके बाद द मून, द मून, और यहाँ लगाएंगे आप कॉमा, आगे जोड़ देंगे आप आई बिकेम हैप्पी, चंद्रमा देखने पर मैं प्रसन्न हो गया। आप कहेंगे सर ऐसे भी तो कह सकते हैं चंद्रमा देखने के बाद, तो जी बिल्कुल, आप आफ्टर का भी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये बोर्ड एग्जाम 2023 में आपसे पूछा गया है। द किंग वॉज इल, राजा बीमार था। The people heard the news, यानी कि लोगों ने खबर सुनी। And went to the palace, और वे महल को गए। तो साथियों जब भी आपको दूसरे सेंटेंस में हर्ड नामक वर्ब देखने को मिले तो इससे पहले आपको प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग करना है और इसे आप gerund फॉर्म में बदल देंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ लिखेंगे, थोड़ा सा मैं स्पेस बना लेता हूँ। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग करना है। यहाँ से आप the pupil नामक सब्जेक्ट को हटा देंगे अभी फ़िलहाल के लिए। जो वर्ब आपको हर्ड दी है इसे आप gerund फॉर्म में ले जाएंगे तो इसका फर्स्ट फॉर्म होता है हियर, जिसमें आपको I N G add कर देना है, तो ये हो जाएगा ऑन द ऑन हियरिंग। उसके बाद आगे लिख देंगे आप इसके जो भी वर्ड दिए हैं द न्यूज, ठीक है। अब द न्यूज के बाद में आपको प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग करना है, ये आप ध्यान रखेंगे, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो इस सेंटेंस का पूरा कार्य खत्म हो चुका है। अब हमारे पास क्या बचा, तो आप कहेंगे सर पहला सेंटेंस, तो यहाँ आपको लौट कर आना है। तो यहाँ आपको पहले सब्जेक्ट के रूप में नाउन देखने को मिला है, तो आप यही लिख देंगे द किंग। क्या लिख देंगे, द किंग। अब इसके ऊपर आपको लगाना होगा एपेस्ट्रोफी एस। आप कहेंगे सर यहाँ नाउन था तो हमने नाउन लिख दिया और उसके ऊपर एपेस्ट्रोफी एस लिख दी, अगर यहाँ प्रोनाउन मान के चलिए ही होता फिर क्या करते, तो मैं कहता ऑफ के बाद में आपको ही का पजेसिव एडजेक्टिव हिज लिख देना होता। क्या लिख देना होता, हिज। अगर यहाँ सी होता तो आप हर लिख देते, ठीक है। और उसके बाद में जो आपको वर्ब या फिर एडजेक्टिव दिया है उसे नाउन फॉर्म में बदल देना है। तो यहाँ इल है तो इसका नाउन फॉर्म हो जाएगा इलनेस। क्या हो जाएगा, इलनेस। इसके बाद आपको लगाना होगा कॉमा। क्या लगाना होगा, कॉमा। अब हमारे पास यहाँ देखा जाए तो वेंट बचा है और टू द palace, लेकिन हमने प्यूपल का अभी कहीं मेंशन नहीं किया है, तो सब्जेक्ट हो जाएगा हमारा द प्यूपल। क्या हो जाएगा, द प्यूपल। उसके बाद आप फाइनाइट वर्ब लिख देंगे वेंट। क्या लिख देंगे, वेंट। आगे लिख देना to the palace, to the palace. अच्छे से समझ लीजिएगा एक बार फिर से। On hearing the news of the king's illness, राजा के बीमार होने की खबर सुनने पर लोग महल को गए। कॉन्सेप्ट एक बार फिर अपने जहन में बना लें कि जब भी हमें हर्ड नामक वर्ब दी है तो इससे पहले हमें प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग करना है और इसके बाद इस वर्ब को हम gerund फॉर्म में बदल देंगे। उसके बाद हम लिख देंगे जो भी वर्ड इसमें दिए हैं, जैसे कि द न्यूज, जनरली यही देखने को मिलेगा। उसके बाद अपने आपको प्रीपोजिशन ऑफ का ध्यान रखना है। उसके बाद पहले सेंटेंस का सब्जेक्ट अगर नाउन के रूप में है तो नाउन लिखेंगे और उसके बाद हम एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे। अगर मान के चलिए यहाँ कोई सब्जेक्ट प्रोनाउन है तो उसका पजेसिव एडजेक्टिव बनाएंगे और उस पर हमें एपेस्ट्रोफी एस लगाने की आवश्यकता नहीं है। जैसे कि नीचे क्वेश्चंस दिए हैं, इनके थ्रू मैं क्लियर करूंगा। 2024 में पूछा है, हर ब्रदर डाइड, उसके भाई की मृत्यु हो गई। सी हर्ड द न्यूज, उसने खबर सुनी। सी फेंटेड, और वह मूर्छित हो गई। तो साथियों यहाँ भी आप देख सकते हैं हर्ड नामक वर्ब आपको दी है, तो आप कैसे कहेंगे, अपने भाई की मृत्यु की खबर सुनने पर वह मूर्छित हो गई। तो सबसे पहले आपको ऑन का प्रयोग करना है, उसके बाद हर्ड को gerund फॉर्म में बदल देंगे तो आपका हो जाएगा हियरिंग।
उसके बाद लिख देंगे आप द न्यूज़. यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आपको प्रीपोजिशन ऑफ पता ही है। अब हमारा इस सेंटेंस से हो चुका है पूरी तरीके से कार्य खत्म। तो हम पहले सेंटेंस की तरफ चलेंगे। तो यहाँ हर ब्रदर पहले से ही आपको पजेसिव एडजेक्टिव प्लस नाउन दिया है, तो आप लिख देंगे हर ब्रदर। और यहाँ ब्रदर नाउन है तो आपको इस पर एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना है। डाइड का नाउन फॉर्म लिखेंगे तो आपका हो जाएगा डेथ। क्या हो जाएगा साथियों? डेथ। उसके बाद आप लगा देंगे कॉमा, क्योंकि इसका भी कार्य खत्म हुआ। आगे आप लिख देंगे सी फेंटेड। बन गया आसानी से, तो आप कहेंगे बिल्कुल। यानी कि अपने भाई की खबर, अपने भाई की मृत्यु की खबर सुनने पर वह मूर्छित हो गई। एक और क्वेश्चन है, ये भी बनाकर देखिएगा। ही हैज़ फेल्ड, वह सफल हो चुका है। ही हर्ड द न्यूज, उसने खबर सुनी। ही फेंटेड, और वह मूर्छित हो गया। यहाँ आप देख सकते हैं हर्ड आपको दिया है, तो सबसे पहले आप प्रीपोजिशन ऑन का प्रयोग करेंगे। इसके बाद इसे gerund फॉर्म में लिखेंगे तो हियरिंग हो जाएगा। उसके बाद आप लिख देंगे द न्यूज, क्या लिख देंगे? द न्यूज. और यहाँ आपको प्रीपोजिशन ऑफ का ध्यान रखना है। तो ये सेंटेंस फिनिश हुआ। इसके बाद में हमें पहले सेंटेंस के रूप में प्रोनाउन ही दिया है, तो इसका पजेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा हिज. और यहाँ फेल्ड नामक वर्ब है तो इसका नाउन फॉर्म हो जाएगा आपका फेलियर। क्या हो जाएगा? फेलियर। यहाँ आपको लगा देना है कॉमा, क्योंकि इसका भी काम समाप्त हुआ। आगे आप जोड़ देंगे he fainted. On hearing the news of his failure, अपनी असफलता की खबर सुनने पर ही फेंटेड, वह मूर्छित हो गया। अब आपको फेलियर का एंटोनियम्स मुझे कमेंट में सेंड करना है। आपके अनसीन पैसेज में ये क्वेश्चन 2024 में पूछा गया है। अगला प्रीपोजिशन है आपका इन स्पाइट ऑफ या फिर डिस्पाइट ऑफ। इन अलग रहेगा साथियों आपका, ठीक है, इन फिर उसके बाद स्पाइट और आगे ऑफ, अलग अलग हैं ये। तो इसका हिंदी अर्थ होता है के बावजूद। ये आपका कॉन्ट्रास्ट दिखाता है। क्या दिखाता है? कॉन्ट्रास्ट, यानी कि विरोध की बात करेगा। जैसे मान के चलिए आपको किसी ने अपने घर आमंत्रित किया तो आपका फर्ज बनता है आपको जाना चाहिए, लेकिन आप नहीं गए, तो ये क्या हो गया? कॉन्ट्रास्ट। जबकि उसने आपको बुलाया था तो आपको जाना चाहिए, लेकिन आप नहीं गए। तो ऐसा ही यहाँ देखने को मिलेगा। जैसे ही वर्कड हार्ड, उसने कठिन परिश्रम किया, he could not pass the exam, वह परीक्षा पास ना कर सका। अब यहाँ कठिन परिश्रम किया है तो परीक्षा पास करनी चाहिए, लेकिन नहीं हुई, तो यहाँ क्या बताया है? कॉन्ट्रास्ट। हिंदी में आप कैसे कंबाइन करेंगे?
कठिन परिश्रम करने के बावजूद वह परीक्षा पास ना कर सका। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा, यहाँ मैं नीचे बनाऊंगा। सबसे पहले आप प्रीपोजिशन इन स्पाइट आगे ही लिखेंगे, इन स्पाइट ऑफ। सब्जेक्ट आप हटा देंगे, इसे आप gerund फॉर्म में बदल देंगे तो ये हो जाएगा वर्किंग। क्या हो जाएगा? वर्किंग। उसके बाद में आप लिखेंगे हार्ड, वर्किंग हार्ड। यहाँ आप लगाएंगे कॉमा, सब्जेक्ट है हमारे पास ही फाइनाइट वर्ब है कुड, आगे लिख देंगे not pass the exam. In spite of working hard, कठिन परिश्रम करने के बावजूद he could not pass the exam, वह परीक्षा पास ना कर सका। ये क्वेश्चन आपका लगातार पूछा गया है। He has failed many times, वह कई बार असफल हो चुका है। He still hopes to succeed, उसे अभी भी सफल होने की उम्मीद है। तो साथियों कई बार असफल हो चुका है, फिर भी वह कॉन्ट्रास्ट बता रहा है कि उसे अभी भी सफल होने की उम्मीद है। जैसे कि आपने देखा होगा एक मूवी का नाम है जिसका शायद शादी में ज़रूर आना, तो उसमें एक गाना बहुत वायरल हुआ था, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा मोहब्बत मेरा इंतकाम देखेगी। तो वहाँ भी तो उसने शादी नहीं की थी। तो आप इस गाने में थोड़ा सा अपनी तरफ से ये ऐड कर सकते हैं, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, मैं तेरे घर से तवा उठा लाया, अब तू रोटी काय पर सेकेगी। ठीक, गर्मी का मौसम है, छत पर भी क्या कर सकते हैं आप लोग, सेक सकते हैं। तो हिंदी में कंबाइन कैसे करेंगे? कई बार असफल होने के बावजूद उसे अभी भी सफल होने की उम्मीद है। तो सबसे पहले यहाँ आपको प्रीपोजिशन इन स्पाइट का प्रयोग करना है, इन स्पाइट ऑफ, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ मैनी मैनी टाइम्स फेलियर लिखा है तो आप मैनी फेलियर्स लिख देंगे, मैनी फेलियर्स, क्योंकि फेल्ड का नाउन फॉर्म अभी मैंने आपको बताया है तो फेलियर्स हो जाएगा, ये बन गया आपका। In spite of many failures, यानी कि कई बार असफल होने के बावजूद, यहाँ आप लिख देंगे कॉमा आगे he still hopes to succeed, उसे अभी भी सफल होने की उम्मीद है। जरूरी है सफल होने की उम्मीद रखना साथियों। अगर हम यहाँ बात करें साथियों, एक और सेंटेंस है he was ill, he was ill, वह बीमार था। He went to school, he यहाँ लिख देता हूँ ऊपर, ही वेंट टू स्कूल, वह स्कूल गया। तो बीमार था, उसे स्कूल नहीं जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ कॉन्ट्रास्ट है तो आप कैसे कहेंगे, बीमार होने के बावजूद वह विद्यालय गया। तो आप कैसे जोड़ सकते हैं यहाँ, इन स्पाइट ऑफ, या तो आप सीधा इलनेस लिख दें, अगर gerund फॉर्म बनाना चाहें तो आपको मैंने पढ़ाया है वॉज यहाँ बी वर्ब के रूप में आ जाए। किसके रूप में आ जाए? बी वर्ब के में, क्योंकि यहाँ ये लिंकिंग वर्ब है। तो इसे आप बीइंग में भी बदल सकते हैं। किसमें बदल सकते हैं? बीइंग इल, ये भी आप लिख सकते हैं बीइंग इल, ठीक है। In spite of being ill comma he went to school. अगर बीइंग का प्रयोग ना करें तो आप ये भी लिख सकते हैं in spite of illness comma he went to school. His illness भी लिख सकते हैं, तो परेशान नहीं होना है आपको। आफ्टर और बिफोर की बात करें तो साथियों यहाँ से बहुत कम क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, लेकिन फिर भी समझ लीजिए। तो आफ्टर का मतलब होता है के बाद और बिफोर का मतलब होता है के पहले। तो सेंटेंस में आप आसानी से इनका यूज कर सकते हैं दोनों में, हाँ, दोनों प्रीपोजिशन का आप आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। पहला है द मून रोज, यानी कि सूर्य उदित हुआ। The journey was not ended, लेकिन यात्रा समाप्त नहीं हुई। हिंदी में आप कैसे कंबाइन करेंगे? यानी कि चंद्रमा के निकलने से पहले यात्रा समाप्त नहीं हुई। तो आप इसी में से जोड़ दीजिए सीधा द मून रोज, उसके बाद प्रीपोजिशन बिफोर, बिफोर। अब आप यहाँ नाउन फॉर्म बनाएंगे तो एंड का, एंडेड का आप लिख देंगे before the end of the journey. ये आप फ्रेज बनाना सीख जाएंगे, हिंदी में कंबाइन करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। यानी कि चंद्रमा जर्नी के समाप्त होने से पहले, चंद्रमा यात्रा या जर्नी के समाप्त होने से पहले निकला। तो इसी का मतलब भी तो यही है। आगे देखिए, ही वॉश्ड हिज हैंड्स, उसने अपने हाथों को धुला। ही हैड मील, उसने भोजन किया। तो आप कैसे कह सकते हैं हिंदी में, उसने भोजन करने से पहले अपने हाथों को धुला। तो के पहले, तो आप आसानी से जोड़ सकते हैं ही वॉश्ड हिज हैंड्स, पूरा लिख दीजिए यहाँ तक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद के पहले आया है तो आप लिखेंगे यहाँ बिफोर, बिफोर। अब आप जानते हैं हैव, हैव का मतलब खाना भी होता है, आप पढ़े होंगे। तो हैव की फाइव फॉर्म होती हैं, आप जानते हैं, हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज। तो यहाँ आप इसे हैड को gerund फॉर्म में भी बदल देंगे तो हैविंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हैविंग, ठीक है। टेक भी होता यानी कि टुक होता तो आप उसे टेक में बदल देते, किसमें बदल देते? टेकिंग में। तो he washed his hands before having meal, ये हो जाएगा आपका है, यानी कि उसने भोजन करने से पहले अपने हाथों को धुला। दूसरे तरह आप क्या कह सकते हैं, उसने <clears throat> उसने आ, हाथ धुलने के बाद भोजन किया। उसने हाथ धुलने के बाद भोजन किया। तो आप इसे उल्टा लिखेंगे फिर he had, he had meal, उसने भोजन किया आफ्टर, अब यहाँ वॉशिंग हो जाएगा, washing, washing his hands, his hands, उसने अपने हाथों को धुलने के बाद भोजन किया। तो इस प्रकार से हिंदी से कंबाइन कर सकते हैं। ये दोनों वर्ड कंजंक्शन का भी कार्य करते हैं साथियों। किसका प्रयोग करते हैं, आ, किसका कार्य करते हैं, कंजंक्शन का। तो यहाँ भी आप एक छोटी सी नॉलेज रख लें, सेंटेंस एरर आपसे पूछे जाते हैं। तो एक है वर्ड आपके पास में आफ्टर और दूसरा है बिफोर। तो आफ्टर से पहले आपको हमेशा पास्ट इंडेफिनिट यानी कि सेकंड फॉर्म का प्रयोग करना होता है। नेगेटिव हो तो डिड नॉट लिख देंगे, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट में यूज करना है। और बाद वाला परफेक्ट में यानी कि हेड के बाद में थर्ड फॉर्म का आपको प्रयोग करना होता है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बिफोर वाले कॉन्सेप्ट में आपको ध्यान रखना है, पहला आपका परफेक्ट में बनेगा यानी कि हेड के साथ में थर्ड फॉर्म, और बाद वाले की बात करें तो पास्ट इंडेफिनिट में, किसमें, पास्ट इंडेफिनिट में। 2023 में और 22 में यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रीपोजिशन है विदाउट। इसका हिंदी अर्थ होता है के बिना। ये विद का अपोजिट होता है, विद का मतलब होता है के साथ, विदाउट का मतलब होता है के बिना। तो आपको एक छोटी सी जानकारी यहाँ ध्यान रखनी है कि जिस सेंटेंस में वुड हैव का प्रयोग हो उसी को सबसे पहले आपको लिख देना है पूरा, उसके बाद आप प्रीपोजिशन विदाउट का प्रयोग करेंगे। जो सब्जेक्ट दिया है उसे पजेसिव एडजेक्टिव में बदल देंगे और जो वर्ब है उसे नाउन फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखेंगे यहाँ, देखो पहला सेंटेंस, यू हेल्प मी, तुमने मेरी मदद की। I would have been drowned in the river, मैं नदी में डूब गया होता। तो आप कैसे कहेंगे, मैं आपकी मदद के बिना या मैं आपकी सहायता के बिना नदी में डूब गया होता। तो इसे पूरा लिख दें आप, I would have been drowned in the river. उसके बाद आप लिखेंगे विदाउट, किसका प्रयोग करेंगे, विदाउट। और आगे सब्जेक्ट यू है तो इसका पजेसिव एडजेक्टिव योर होता है, आप जानते हैं। हेल्प का नाम फॉर्म बनाएंगे तो हेल्प रहेगा, क्या रहेगा, हेल्प, ये नाउन भी होता है, ठीक है। तो I would have been drowned, मैं डूब गया होता, इन द रिवर, नदी में, विदाउट योर हेल्प, आपकी मदद के बिना। कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे देखिएगा, यू हेल्प मी, तुमने मेरी मदद की, नहीं सॉरी, यू हेल्प्ड हिम, तुमने उसकी मदद की, ही वुड हैव फेल्ड, वह सफल हो गया होता। तो आप कैसे कहेंगे, वह आपकी मदद के बिना असफल हो गया होता। तो वुड हैव वाले सेंटेंस को पहले लिख दें, ही वुड हैव फेल्ड, आगे आप लिख देंगे विदाउट, विदाउट, आगे योर हेल्प, योर हेल्प, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। आगे देखिएगा, विद, इसका मतलब होता है के साथ, यानी कि किसी भी कार्य को किसी चीज़ के साथ करें। जैसे कि मैंने चाकू से फल काटा, तो यहाँ ये तो नहीं है कि चाकू को दूर रख दें और फल कट जाए भाई। तो आपको क्या करना होगा, फल और चाकू को एक साथ रखना होगा। तो माय ब्रदर इज इल, मेरा भाई बीमार है। He has a high fever, उसे तेज बुखार है। तो आप कैसे कहेंगे हिंदी में, मेरा भाई तेज बुखार से बीमार है। अगर यहाँ सफ़र होता तो फ्रॉम आता, लेकिन यहाँ क्या दिया है आपको, इल, तो इसीलिए आप यहाँ विद का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, विद का। तो नाउन हो जाएगा आपका fever. My brother is ill with high, with a high fever. आगे देखिएगा, ही मर्डर्ड अ मैन, उसने एक व्यक्ति का मर्डर कर दिया। He did so a knife, उसने ऐसा एक चाकू से किया। तो आप कैसे कहेंगे, उसने एक चाकू से एक व्यक्ति का मर्डर कर दिया। तो ये पूरा आप हटा दें, पहले से हमारे पास नाउन है तो आप लिख देंगे केवल विद, ठीक है। तो he murdered a man with a knife. आगे है आपका प्रीपोजिशन ऑफ, इसका हिंदी अर्थ का की के होता है। तो प्रीपोजिशन ज़्यादातर आपको दिया होगा, लेकिन एक बात ध्यान रखें, यहाँ से क्वेश्चन आपसे खूब पूछा जाता है श्योर। तो श्योर के साथ आपको ऑफ दिया है तो अच्छी बात है, नहीं दिया है तो आप ऑफ लगा देंगे, और इसी सेंटेंस को आपको सबसे पहले लिखना होता है। तो देखिए पहला sentence, he was a poor man, वह एक गरीब व्यक्ति था। He was of an independent spirit, वह एक स्वतंत्र मनोभाव का व्यक्ति था। तो यहाँ तो आसान है, पहले से ही ऑफ दिया है, उसके बाद नाउन है स्पिरिट, तो आप इसे हटा दें। He was a poor man, वह एक गरीब व्यक्ति था, ऑफ एन इंडिपेंडेंट स्पिरिट, ठीक है। तो यहाँ पहले से ही ऑफ दिया है और स्पिरिट अपने आप में नाउन है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। I will finish the work in time, मैं समय में, समय के अंतर्गत कार्य समाप्त करूँगा। I am sure, मैं आश्वस्त हूँ। 2023 में पूछा है, तो देखिए यहाँ श्योर आया है, तो सबसे पहले आप लिखेंगे I am sure, I am sure. इसके बाद प्रीपोजिशन ऑफ, सब्जेक्ट आप हटा देंगे क्योंकि सब्जेक्ट है, विल आप हटा देंगे। तो यहाँ वर्ब है आपके पास में फिनिश, तो इसे gerund फॉर्म में बदलेंगे तो हो जाएगा फिनिशिंग। क्या हो जाएगा, फिनिशिंग। उसके बाद लिख दीजिएगा the work in time. I am sure of finishing the work in time, मैं समय के अंदर कार्य को समाप्त करने के लिए आश्वस्त हूँ। आप कहेंगे सर और कोई माध्यम है, तो एडवर्ब का प्रयोग कर सकते हैं। शुरू में लिख दें surely comma I will finish the work in time. परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि जो श्योर है आपका एडजेक्टिव, इसे आप शुरू में लिख दें सेंटेंस के, लेकिन वो एडवर्ब का प्रयोग हो जाएगा, ये ध्यान रखें। तो यानी कि श्योर, इसमें एल वाई लगा देंगे, surely comma I will finish the work in time. तो ये भी सिंपल हो गया। अब ये थोड़ी है वो ये कहेगा कि प्रीपोजिशन ही लगाओ, जिस माध्यम से आप बनाना चाहते हैं उससे आप बना सकते हैं। अगला सेंटेंस है आपका, ये भी पूछा गया है, I will get the first position, मैं प्रथम पोजीशन को प्राप्त करूंगा। I am sure of it, मैं इसके प्रति आश्वस्त हूँ। तो देखिए यहाँ पहले से श्योर के साथ में आपको ऑफ दिया है, तो इट हटा देंगे आप, I am sure of, ठीक है। क्या लिखेंगे आप, I am sure Of, I am sure of it आपने हटा दिया, आई और विल हट जाएगा, गेट का gerund फॉर्म बनाएंगे तो गेटिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा, गेटिंग। फिर उसके बाद the first position, I am sure of getting the first position. अगला प्रीपोजिशन आपका एट है। जनरली ये फिक्स वर्ब्स के साथ लगाया जाता है, जैसे कि डिस्प्लीज्ड हो गया, शॉक्ड हो गया, सरप्राइज्ड हो गया, एस्टोनिश्ड हो गया, डिसअपॉइंटेड हो गया, डिस्ट्रेस्ड हो गया। खासकर आपका पैसिव वॉइस शॉक्ड से लगातार पूछा जा रहा है बोर्ड एग्जाम में, और उसके साथ हम प्रीपोजिशन वाई लगाते हैं, लेकिन हमें एट का प्रयोग करना होता है साथियों, ठीक है। जैसे देखिएगा पहला sentence, he behaved rudely with me, उसने मेरे साथ अभद्रतापूर्वक व्यवहार किया। आई वॉज क्वाइट डिस्प्लीज्ड, मैं बिल्कुल डिस्प्लीज्ड था, यानी कि खुश नहीं था या अप्रसन्न था। तो इसी से आपको सबसे पहले लिखना है आई वॉज क्वाइट डिस्प्लीज्ड, उसके बाद एट, आगे आप लिख देंगे his rude behaviour, rude adjective हो जाएगा यहाँ, रूड बिहेवियर, बिहेवियर से आपका नाउन बन जाएगा बिहेवियर, ठीक है, बिहेवियर। ये हो गया आपका simple sentence. I was quite displeased at his rude behaviour, मैं उसके अभद्र व्यवहार पर बिल्कुल अप्रसन्न था या नाराज था। यू हैव फेल्ड, आप असफल हो चुके हैं। आई वॉज शॉक्ड, मैं इससे क्या हूँ, आश्चर्यचकित हूँ। तो आप कैसे कह देंगे आई वॉज शॉक्ड एट, आगे लिख देंगे योर, नाउन फॉर्म बना देंगे फेल्ड का तो फेलियर। मैं आपकी असफलता पर क्या हूँ, शॉक हूँ। नीचे वाले का आप बनाकर देख लीजिएगा साथियों, ठीक है। वाई प्रीपोजिशन की बात करें तो ये बहुत ईजी हो है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है। जनरली ये पैसिव के लिए यूज होता है। तो ही वॉज अवार्डेड, उसे पुरस्कृत किया गया। He was given a trophy, उसे एक ट्रॉफी देकर। तो आप कैसे भी कह सकते हैं, ये भी है इसका हिंदी अर्थ, तो उसे एक ट्रॉफी दी गई, ठीक है, परेशान नहीं होना है। तो आप कैसे कह सकते हैं ही वॉज अवार्डेड, ये तो पूरा ही लिख देंगे आप, उसके बाद ही हटा देंगे, आगे लिख देंगे बाई, यहाँ आप बीइंग लिख देंगे, इसे क्या लिख देंगे बीइंग, आगे आप लिख देंगे given a trophy. He was awarded by being given a trophy, उसे एक ट्रॉफी, आ, दिए जाकर सम्मानित किया गया। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर मुझे कमेंट में आप लोग सेंड करेंगे। I heard the news, I heard the news, full stop, I became glad, I became glad. इसका आंसर आपको सेंड करना है। आई हर्ड द न्यूज, मैंने खबर सुनी, आई बिकेम ग्लैड, और मैं प्रसन्न हो गया। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से एक बार अवश्य बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.